आप सभी का वेलकम. आज संडे स्पेशल में हम बनाने जा रहे हैं dal bati. जैसे कि आप सब जानते हो, बाटी बनाने का अलग अलग तरीका होता है और आज हम बनाने जा रहे हैं bafla bati. ये एक इजी और टेस्टी मेथड है बाटी बनाने का। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम लेंगे एक बाउल, उसमें हम डालेंगे 5 cup atta wheat flour, फिर स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और थोड़ा सा शुगर ऐड कर देंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे 2 cup ghee और हमारा आटे में ऐसी बॉल्स बन जाए उतना हमें घी डालना है और इसे हमें dough की तरह बना देना है। हमारा dough बनकर तैयार है, इसे हम साइड में रख देंगे। अब लेंगे 1 cup moog की दाल और थोड़ी सी adrak यानी ginger, और हमें इन दोनों को अच्छे से वॉश करके इसे हमें कुक करना है 2 whistle आने तक कुकर में। 2 whistle आ जाने के बाद हमारी दाल अच्छे से कुक हो चुकी है और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1/4 कप पानी। अब इसमें हम ऐड करेंगे थोड़े से मसाले जिससे दाल का टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा। थोड़ी सी haldi powder, थोड़ा सा hing, 1 spoon garam masala और इसे हम अच्छे से एक बार Stir कर देंगे और इसे हम फिर कुक कर देंगे 5 whistle आने तक। हमने हल्दी, garam masala और hing पहले ही डाल दिया, इससे दाल का कलर बहुत अच्छा आएगा। अब steam के लिए हम लेंगे कढ़ाई, उसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी और ऊपर रख देंगे ऐसी चाशनी और जो dough हमने बनाकर तैयार किया था उसके ऐसे छोटे बॉल्स बनाकर इसके ऊपर रख देंगे और इसे हम steam कर देंगे 35 टू 40 मिनट्स के लिए। इन्हें हमें लो फ्लेम पर ही steam करना है। हमारे बाटी अब अच्छे से steam हो चुके हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल देंगे। अब बाटी को हम इस तरीके से मिडल में कट कर देंगे और हमारी बाटी फ्राई होने के लिए तैयार है। बस इसी तरीके से हम सारे बाटी का शेप कट कर देंगे। हमने इसी तरीके से सबका शेप कट कर दिया है। अब हम लेंगे एक कढ़ाई, उसमें हम डालेंगे 1 लीटर घी और इसे हम अच्छे से मेल्ट कर देंगे। घी अच्छे से गर्म हो जाए तब हम एक एक करके हमारे सारे बाटी फ्राई कर देंगे। हमें इसे golden brown होने तक फ्राई करना है। साइड में हम दाल का tadka तैयार कर देते हैं। उसके लिए हम डालेंगे 2 बड़े चम्मच तेल, थोड़ा सा जीरा, थोड़े से करी पत्ते, एक हरी मिर्च, थोड़ी सी हल्दी, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा पानी डाल के इसे हम अच्छे से Stir कर देंगे। हमें इसे 4 टू 5 मिनट्स के लिए लो फ्लेम पर रखना है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक और इसे एक बार अच्छे से Stir कर देंगे। ये जब तक थिक ना हो जाए तब तक इसे हमें कुक करना है। हमारी दाल 5 whistle के बाद तैयार है। इसमें हम ऐड कर देंगे बनाया हुआ tadka. गैस के फ्लेम को कर देंगे हम हाई और इसे हम अच्छे से Stir कर देंगे। फिर हम इस पर स्प्रिंकल करेंगे धना, जो कि ऑप्शनल है। दाल में उबाल आ जाने के बाद हम कर देंगे गैस ऑफ और इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। आप देख सकते हैं हमारी बाटी में कितना अच्छा कलर आया है, क्योंकि हमने इसे golden brown होने तक अच्छे से फ्राई किया है। तो ये थी इजी रेसिपी dal bati बनाने की। ऐसी और रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।